नमस्ते दोस्तों, हमारे YouTube चैनल Bollywood Talkies में आपका स्वागत है। अगर आप नए हैं तो प्लीज अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए शुरू करते हैं। जब पद्मिनी कोल्हापुरी ने प्रिंस चार्ल्स को किस कर विवादों में आईं। पद्मिनी लता मंगेशकर और आशा भोसले की भतीजी हैं। पद्मिनी ने छोटी उम्र से ही फिल्मों में काम करना शुरू कर दिया था। 1973 में रिलीज हुई फिल्म यादों की बारात में पद्मिनी ने बाल कलाकार के रूप में काम किया था। पद्मिनी एक बेहतरीन अभिनेत्री तो है ही, साथ ही एक अच्छी गायिका भी है। 1980 में रिलीज हुई फिल्म गहराई से पद्मिनी ने तहलका मचा दिया। महज 15 साल की उम्र में उन्होंने न्यूड सीन दिया था। इस सीन के बाद मुख्य अभिनेत्री के तौर पर काम करना उनके लिए आसान नहीं था। हालांकि प्रेम रोग फिल्म के बाद पद्मिनी की गिनती टॉप की अभिनेत्रियों में होने लगी। प्रेम रोग, इंसाफ का तराजू, आहिस्ता आहिस्ता, प्यार झुकता नहीं जैसी फिल्मों में काम करने वाली पद्मिनी ने अपने फिल्मी करियर में कई शानदार फिल्मों में काम किया है। इंसाफ का तराजू में पद्मिनी ने नाबालिग लड़की का रोल किया जिसका रेप हो जाता है। ये रेप सीन तकरीबन सात से आठ मिनट लंबा था। इतने लंबे रेप सीन की वजह से खूब विवाद हुआ और पद्मिनी की छवि पर भी काफी असर पड़ा। इसके बाद उन्होंने ऐसे सीन से तौबा कर ली। साल 1980 में प्रिंस चार्ल्स भारत दौरे पर आए हुए थे। उन्हें अचानक बॉलीवुड फिल्मों की शूटिंग देखने का मन हुआ। ऐसे में प्रिंस चार्ल्स को मुंबई के एक स्टूडियो में ले जाया गया। यहाँ पद्मिनी फिल्म आहिस्ता आहिस्ता की शूटिंग कर रही थी। पद्मिनी ने माला पहनाकर प्रिंस का स्वागत किया, साथ ही उनके गालों पर एक किस भी कर लिया। यह बात देश विदेश में इतनी फैली कि ब्रिटेन के इमिग्रेशन ऑफिसर ने पद्मिनी से पूछ लिया था कि आप वही हैं ना जिन्होंने प्रिंस चार्ल्स को किस किया था। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, हम फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय और जय हिंद।